प्रदेश के खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति मंत्री बिसाहूलाल सिंह का कहना है कि प्रदेश की 25,000 से अधिक उचित मूल्य की दुकानों पर 7 अगस्त को सरकार अन्न उत्सव का आयोजन करने जा रही है। इस कार्यक्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान शामिल होंगे। पूर्व मुख्यमंत्री और राज्यसभा सदस्य दिग्विजय सिंह द्वारा सार्वजनिक वितरण प्रणाली में भ्रष्टाचार किए जाने के आरोप पर उन्होंने कहा कि यदि किसी दुकान या विभाग में भ्रष्टाचार की शिकायत मिलती है तो संबंधित अधिकारी के खिलाफ जांच कराकर कार्रवाई की जाएगी। ACN Bharat के साथ खास मुलाकात में खाद्य मंत्री ने छत्तीसगढ़ में अंदरूनी राजनीति पर कहा कि 20 साल पहले कांग्रेस में एक नेता होता था, आज कांग्रेस में कई नेता हो गए हैं। खाद्य मंत्री बिसाहूलाल सिंह से एक खास बातचीत की हमारी पॉलिटिकल एडिटर Mukta Pathak ने।
ACN Bharat में इस वक्त मेरे साथ Madhya Pradesh के बहुत ही वरिष्ठ मंत्री बिसाहूलाल सिंह जी हैं। आइए हम इनसे बातचीत करते हैं। सर, आपका ACN Bharat में बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद मैडम।
जी, आज जिस तरह से कैबिनेट में फैसला हुआ है, अ, अन्न करके एक योजना है जिस पे महाअभियान चलेगा 7 अगस्त को, थोड़ा सा उसके बारे में बताइए।
जी। देखिए, सात तारीख को हम अन्न उत्सव कार्यक्रम के नाम पे पूरे प्रदेश के पच्चीस हजार जो हमारे दुकान हैं, उचित मूल्य के दुकान, उन सभी दुकानों में अन्न उत्सव कार्यक्रम का हम लोग आयोजित कर रहे हैं। उस कार्यक्रम में सीधे प्रधानमंत्री जी दिल्ली से जुड़ेंगे और माननीय मुख्यमंत्री जी प्रदेश से जुड़ेंगे और हम सब लोग जितने हमारे प्रभारी मंत्री हैं उनको कोई ना कोई जिला आवंटित किया जाएगा और ये अन्न उत्सव कार्यक्रम में सब मंत्री वहाँ पे जाएंगे और जो चौ पच्चीस हज़ार से ऊपर जो दुकानें हैं उन पे अन्न उत्सव योजना के अंतर्गत पात्र हितग्राहियों को राशन का वितरण का कार्यक्रम कराएंगे। इस योजना में सबसे पहले तो हम ये कर रहे हैं कि जितने हमारे शासकीय उचित मूल्य की दुकान है उनका साफ सफाई, रंग रोशन ये कर रहे हैं और अगर बरसात आता है तो दुकान के सामने वाटरप्रूफ टेंट लगाने की भी व्यवस्था करेंगे और अगर ज़्यादा पानी की समस्या है तो कोई वहाँ पे सामुदायिक भवन या पंचायत भवन जहाँ पे हितग्राही को बैठाया जा सके इसकी भी व्यवस्था करेंगे। तो हमारा ये लक्ष्य है कि कम से कम सौ या एक सौ पच्चीस हितग्राहियों को हम ये पच्चीस हज़ार जितने दुकान हैं उनमें उस दिन ही अन्न उत्सव का लाभ उनको दिला सकें और वहाँ पे पाँच महीने का राशन बैग में भर के उन हितग्राहियों को दिया जाएगा।
दिया जाएगा।
जी।
जी, तो बड़ी अच्छी योजना है। लेकिन हाल में अभी पिछले दिनों ही पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह जी ने, आपने भी उनके साथ काम किया हुआ है, उन्होंने आरोप लगाया था कि जिस तरह से पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है उस पे जो है बहुत भ्रष्टाचार है, सही नहीं हो रहा है और तमाम भ्रष्टाचार के आरोप लगाए थे। क्या कहेंगे आप?
जी। देखिए, शिकायत करना विपक्षियों का काम ही है। मैं तो आज भी कह रहा हूँ कि कहीं भी Madhya Pradesh में किसी भी दुकान में अगर उनको भ्रष्टाचार की शिकायत मिली है तो सीधा विभाग को भेजें। और मैं आपके Channel के माध्यम से ये भी कहना चाहता हूँ कि कहीं भी अगर दुकान में भ्रष्टाचार अधिकारी किया हो, कर्मचारी किया हो या कि कोऑपरेटिव वाले लोग किए हैं, अगर जानकारी मिलेगी तो उसकी जांच कराऊंगा और जांच कराने के बाद सख्त से सख्त कार्रवाई मैं करूंगा।
जी।
जी।
आप जब Madhya Pradesh और छत्तीसगढ़ एक था तब आप उस समय भी मंत्री रहे हैं। हाँ, आज छत्तीसगढ़ की घटनाक्रम आपको पता होगा, जिस तरह से कांग्रेस में वहाँ पे जो है अंदरूनी खींचतान चल रही है, विधायक जो है टी एस सिंहदेव पे आरोप लगा रहे हैं, वो उन्होंने आज सदन से भी वॉकआउट किया है। तो इस पूरे घमासान को आप किस रूप में देख रहे हैं, क्योंकि आप छत्तीसगढ़ से जुड़े जुड़े रहे हैं, टी एस सिंहदेव जी को भी जानते हैं, क्या कहेंगे आप?
देखिए, उस समय कांग्रेस में एक ही नेता हुआ करता था जिसके नेतृत्व में पूरे देश चलता था। आज कांग्रेस पार्टी में बहुत नेता हो गए हैं। हमारे Madhya Pradesh में कमलनाथ जी अपने हिसाब से चला रहे हैं, दिग्विजय सिंह अपने हिसाब से चला रहे हैं। इसी ढंग से छत्तीसगढ़ में भी कोई अनुशासन कांग्रेस में रह नहीं गया, जिसके चलते इनका खींचतान होता रहता है। वैसे उनकी पार्टी का विवाद है, उसके बारे में मुझे कुछ नहीं कहना है। पर आज ये पब्लिक भी जान गई है कि कांग्रेस पार्टी में नेतृत्व विहीन है, कोई मजबूत नेतृत्व इनके पार्टी में नहीं है। यही कारण से खींचतान चलती है।
खींचतान चल रही है। बीजेपी का क्या कहेंगे? बीजेपी में अभी कर्नाटक के मुख्यमंत्री येदियुरप्पा ने कल रिजाइन कर दिया गया है, कर दिया है। अब जो है राजनीतिक गलियारों में चर्चा चल रही है कि Madhya Pradesh में भी शायद बदल दिया जाए, इस तरह के कयास लगाए जा रहे हैं।
माननीय मोदी जी का और भारतीय जनता पार्टी के संगठन का एक निर्णय है कि हम युवा वर्ग को ज़्यादा से ज़्यादा नेतृत्व प्रदान करें।
चूँकि आदरणीय कर्नाटक के जो मुख्यमंत्री थे, हैं, उनकी उम्र पचहत्तर साल से ऊपर हो गई है, इसलिए संगठन चाहती है, पार्टी चाहती है कि ये नेतृत्व कोई युवा को दिया जाए। कोई येदियुरप्पा के खिलाफ कोई ना शिकायत है ना कुछ है, ये ऊपर वालों का निर्णय है कि युवा लोगों को प्रतिनिधित्व दिया जाए ताकि प्रशासन अच्छी तरह से चल सके।
Madhya Pradesh में क्या कहेंगे, यहाँ भी बात होने लग गई है।
Madhya Pradesh में मैं पुनः आपके Channel के माध्यम से ये कहना चाहता हूँ कि यहाँ नेतृत्व परिवर्तन का न कोई काम चल रहा है, न कोई ये चाहता है। माननीय शिवराज सिंह जी हमारे मुख्यमंत्री हैं, संगठन के लोग, मंत्रिमंडल के लोग, सभी विधायक, जनता चाहते हैं कि माननीय शिवराज सिंह जी पाँच साल तक अपना कार्यकाल पूरा करें। यहाँ पे उस ढंग से कोई विरोध नहीं है।
जी, लेकिन राजनीतिक गलियारों में ये भी चर्चा है कि 2023 के विधानसभा में बीजेपी ज्योतिरादित्य सिंधिया को मुख्यमंत्री के फेस के रूप में प्रोजेक्ट कर सकती।
इस टाइप का कोई न बात चल रही है हमारे पार्टी में और न कोई इस तरह की चर्चा है। अब आप ही लोगों के माध्यम से उचका देते हैं कुछ पत्रकार लोग तो अलग बात है, बाकी ऐसा पार्टी में कुछ नहीं है। ये
पत्रकार भी वही पूछते हैं जो हो रहा होता है।
नहीं तो पत्रकार लोगों को हो सकता है कहीं ना कहीं से कुछ मिलता हो मसाला,
मसाला नहीं है, मसाला नहीं है, जो बात चलती है वही पूछ रहे हैं।
पब्लिक कुछ भी बोले, पर संगठन में और सत्ता में बढ़िया तालमेल है, किसी ढंग से परिवर्तन की संभावना नहीं है। माननीय शिवराज सिंह जी मुख्यमंत्री हैं और वही मुख्यमंत्री रहेंगे। कोई मुख्यमंत्री के दौड़ में हमारे प्रदेश में कोई नेता नहीं।
कोई नेता नहीं। चलिए, एक बात और होती है यहाँ चलती है कि जो सिंधिया जी की टीम है जिसके कि आप भी मेंबर हैं, आप लोगों का पलड़ा बहुत भारी है, चाहे सत्ता की बात करें बीजेपी में या संगठन की बात करें, तो ऐसा आप लोगों का पलड़ा वाकई भारी है और जो पुराने आपके नेता, जो बीजेपी के नेता हैं, वो थोड़ा सा दरकिनार महसूस करते हैं।
आज के दिन में भारतीय जनता पार्टी की पलड़ा भारी है और भारतीय जनता पार्टी के सिंधिया जी भी मेंबर हैं, हम लोग भी मेंबर हैं, तो कोई सिंधिया जी अलग नहीं है, वो भी भारतीय जनता पार्टी के हैं। इसलिए भारतीय जनता पार्टी के ए, पल्ला भारी है, ना हमारा पल्ला भारी है ना सिंधिया जी के पल्ला भारी है।
<laughs> चलिए, आपने ACN Bharat को अपना समय दिया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और जाते जाते आप ACN Bharat के दर्शकों को कुछ कहना चाहें तो?
मैं यही चाहता हूँ कि खासकर सात तारीख को गरीबों के लिए एक महान दिन रहेगा जहाँ पे अन्न उत्सव कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है। मैं प्रदेश के सभी गरीब भाइयों से निवेदन करूंगा कि सात तारीख को जहाँ भी उनके नज़दीक की दुकान है वहाँ पे जाएं और निःशुल्क पाँच महीने का राशन प्राप्त करें। यही मैं उन सब लोगों से निवेदन करूंगा। धन्यवाद।
जी, हमसे बातचीत करने का बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे मंत्री बिसाहूलाल सिंह जी जो बता रहे थे कि 7 अगस्त को Madhya Pradesh सरकार एक अन्न योजना जो है उस अन्न उत्सव योजना ये आयोजन होगा जिसमें कि गरीबों को पाँच महीने का एक मुश्त राशन दिया जाएगा।
अन्न उत्सव योजना।
ACN Bharat के लिए Bhopal से कैमरामैन ओबेस के साथ Mukta Pathak.